रोज पढ़ाई तो हम करते हैं, लेकिन पढ़ाई के अंतर में अगर हम अब क्या चल रहा है उसके बारे में अगर चर्चा ना करें तो बहुत ज्यादा पीछे रह जाएंगे। और आजकल की ये सोशल एविल से सारे स्टूडेंट्स जुड़ रहे, मतलब जूझ रहे हैं और ऐसे कोई सोशल मीडिया नहीं है, आ, किसी ना किसी सोशल मीडिया के साथ हर कोई जुड़े हुए हैं। तो आज एक ऐसे घटना के बारे में हम बात करेंगे जिसमें सोशल मीडिया का नुकसान और एडिक्शन से जागरूक करने की जरूरत दिखाती है। हाल ही में कर्नाटका में एक आदमी ने अपनी जान दे दी क्योंकि उसकी पत्नी इंस्टाग्राम रील्स बनाने में बहुत ज्यादा उलझी हुई थी। इससे पता चलता है कि सोशल मीडिया हमारी जिंदगी पर कैसे असर डाल सकता है और अगर इसका सही इस्तेमाल हम ना करें तो ये कितना डेंजरस हो सकता है। तो शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूंगी 2025 का हमारे जो upsc के बैच है, फाउंडेशन बैच, उसका एडमिशन चालू हो चुका है। 30% डिस्काउंट पे आपको ये मिल जाएगी। एनसीईआरटी की फंडामेंटल क्लासेस से लेकर एडवांस लेवल की स्टडी आपको यहाँ पे कराया जाएगा। वन टू वन मेंटरशिप रहेगा और आपको गाइड करने के लिए upsc के फॉर्मर जो Board मेंबर्स हैं वो भी आपके साथ शामिल होंगे। तो इसी अपॉर्चुनिटी को अवेल करने के लिए don't forget to call us on this number. इस नंबर पे आपको कॉल करने से आपको पूरे डिटेल्स दिया जाएगा और आप कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। और इसके साथ मैं आपको याद दिला दूंगी कि MALUKA IAS के जो मैगजीन है वो भी अवेलेबल हो चुका है मार्केट के अंदर। घर बैठे भी आपको इसको मंगवा सकते हैं। वही इस नंबर पे आप अगर कॉल करोगे तो आपको सारे प्रोसेस बता दिया जाएगा। It's the best one stop solution for your UPSC preparation, ये मैं जरूर कहूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ये सेशन। बेसिकली इंस्टाग्राम के रील्स के बारे में अगर बात करें तो आप सभी को पता ही होंगे, फिर भी मैं आपको बता दूं 15 से लेकर 90 सेकेंड्स का एक टाइमिंग टाइम पीरियड होता है। इसके अंदर छोटे छोटे वीडियोस बनाने की एक चर्चा को रील्स, मतलब जो चर्चा है उसका रील्स बताते हैं। इंस्टाग्राम के अंदर वो एक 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 सिस्टम होता है जिनमें कोई भी सॉन्ग या डायलॉग या ट्रेंड फॉलो किया जा सकता है। तो ये फीचर्स बहुत ही पॉपुलर है क्योंकि इससे लोग अपनी क्रिएटिविटी, टैलेंट या ह्यूमर को दिखाते हैं। और बहुत सारे अगर इंस्टाग्राम पे देखोगे, जैसे हमारे MALUKA IAS का भी इंस्टाग्राम का जो हैंडल है वहां पे आपको रेगुलर बेसिस पे बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे पोस्ट मिलते रहते हैं। तो बेसिकली ये सारे कॉइन के दो जैसे पहलू होते हैं, ऐसे ही इंस्टाग्राम के लिए भी है। लेकिन कुछ लोग इसमें इतना एडिक्टेड हो जाते हैं कि वो अपनी असली जिंदगी से दूर हो जाते हैं और सिर्फ वर्चुअल वर्ल्ड में ही रहते हैं। इससे उनकी जो पर्सनल, प्रोफेशनल या सोशल लाइफ है वो, वो बिल्कुल बिगड़ जाती है। तो इसी तरह कुमार नाम के एक आदमी ने अपनी पत्नी रूपा से शिकायत की कि वो इंस्टाग्राम की रील्स बनाने में इतने ज्यादा टाइम वेस्ट करती है, तो उसके साथ ध्यान, मतलब उसके हस्बैंड पे वो ध्यान नहीं देती, ऐसे उसका कहना था। तो रूपा ने एक ऐसा कोई रील बनाया जिसमें उसने और एक आदमी और एक और, औरत के साथ कोई डांसिंग कर रहे थे कोई ट्रेंडिंग सॉन्ग पे, कन्नाडा गाना पे।
तो इससे कुमार को बहुत ही बुरा लगा और उसने अपनी पत्नी को फोन करके इतना झगड़ा किया, फिर अपने आप का जान ले दिया, मतलब एक पेड़ पे उसने अपने आप को मतलब लटका दिया। तो बात करेंगे यहाँ पे आ, कि सोशल, देखो पहली बात तो ये ये घटना से क्या सीख मिलती है हमें, सोशल मीडिया के एडिक्शन कितना खतरनाक हो सकता है और इससे कैसे बचना चाहिए, कुछ टिप्स है। उससे पहले मैं आपको इसका जो आ, जो एग्जामिनेशन ओरिएंटेशन से जो सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम बात करेंगे। पहली बात तो यह ये याद रखना कि सोशल मीडिया यूज करने का कारण ये है कि हम हमारे मस्तिष्क मस्तिष्क से एक एक हार्मोन अगर एक्सक्रीट करना चाहते हैं तो उसका नाम होता है डोपामिन। डोपामिन रिलीज होना होना होने के लिए ही सोशल मीडिया हेल्प करते हैं, ठीक है। तो डोपामिन रिलीज होने से आपकी बॉडी में एक अचीवमेंट की खुशी आती है, ठीक है। अब जब भी बहुत देर तक सोशल मीडिया नहीं देखते हो, फिर जब जाके वो देखते हो तब आपके दिमाग में मतलब आपके हार्मोनल एक सेंसेशन होता है, उससे डोपामिन का रिलीज होता है, तो वो चीज आपको आ, खुशी देती है। तो उसको पाने के कारण आप क्या करते हो, सोशल मीडिया एडिक्शन में जुड़ जाते हो। देखो सोशल मीडिया का यूज अगर बताए तो एंटरटेनमेंट, इंफॉर्मेशन या कम्युनिकेशन के लिए ही करना चाहिए, ना कि अपने सेल्फ एस्टीम, अपने वैलिडेशन या हैप्पीनेस के लिए करना चाहिए। सिर्फ यही नहीं, अगर हम दिवाली के टाइम पे एक बात करें, एक बच्चा था वो नाइन्थ या टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ रहा था और वो एक्चुअली एक ट्रांसजेंडर पर्सन थे, उसको इतना ज्यादा ट्रोल किया गया कि उस उन्होंने भी अपना जान गंवा दी। अब पॉइंट ये है कि आप इतना ज्यादा सोशल मीडिया के वैल्यू पे, उसके वैलिडेशन पे इतना ज्यादा आप उस पे उसको बिलीव कर रहे हो, उस पे अपने आप को ढाल रहे हो कि आप अपने रिलेशनशिप को भी तो खत्म ही कर रहे हो और उसके साथ अपने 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 आप की जो सेल्फ एस्टीम है उसको भी आप खत्म कर रहे हो। अब देखो कैसे इस चीज से छुटकारा पानी चाहिए। सोशल मीडिया यूज करने वाले लोग दो तरह की होते हैं, एक होते हैं जो कंटेंट को बनाते हैं, दूसरे होते हैं कंटेंट कंज्यूम करना। जैसे हम लोग वीडियो दे रहे हैं आपको या आपको पढ़ा रहे हैं तो हम आपको कंटेंट दे रहे हैं यूट्यूब के सोर्स में, और आप क्या कर रहे हो, उस कंटेंट को आप कंज्यूम कर रहे हो, उस कंटेंट को आप अपने आप में ले रहे हो। तो बेसिकली ये दो टाइप के लोग होते हैं, दोनों के लिए कुछ डू एंड डोंट्स होते हैं। जो लोग कंटेंट बनाते हैं ये तो जा, जानना जरूरी होगा कि आपको बताया गया सारे ट्रोलिंग सच नहीं होता। कुछ कुछ इंसान का ये होता है कि मैं जब वीडियो देख रही हूँ, मैं बस मैं अपने वीडियो देखने के बाद मैं अपने कमेंट्स में अपने सोच को जाहिर कर रही हूँ। मतलब ये हुआ कि मानो कि मैं बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड हूँ तो मेरे कमेंट भी डिप्रेसिव ही होंगे।
अब मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ तो मेरे कमेंट भी खुश, बहुत ज्यादा खुशी वाले होंगे। मैं एक बहुत निगेटिव इंसान हूँ तो डेफिनेटली नेगेटिविटी का कारण ये होता है कि मेरे आसपास क्या चल रहा है, मेरा स्टेट ऑफ माइंड कितना डिप्रेसिव है, उसी ऊपर से मैं उसका कमेंट करूंगी। तो उस सारे कमेंट से अगर जो कंटेंट क्रिएटर है वो अगर कुछ सोचे या वो कंटेंट बनाना छोड़ दे या अपनी चीजों को बदल दे, तो this is kind of stupidity. तो यही आपको मैं बताना चाहूंगी कि जो कंटेंट बना रहे हैं उनको इतना ज्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि आप देखोगे कि कुछ लोग बहुत अच्छे वीडियो बनाते हैं, वहां पे कितने लोग कितने गाली गलौज करके दे जाते हैं। तो गाली गलौज करना तो उनका पॉइंट नहीं है, वो तो उनकी स्टेट ऑफ माइंड बोलते हैं, बताते हैं, तो उनके लिए एक अलग ही कम्युनिटी होते हैं, उनके लिए छोड़ देते हैं चीजों को। फिर आप वहां से पॉजिटिव चीजों को ज्यादा देखें। लेकिन प्रॉब्लम ये होता है, जैसे मैंने बताया कि डोपामिन का जो सिलेक्शन होता है उसके साथ ह्यूमन माइंड या ह्यूमन साइकोलॉजी का ये नेचर होता है। ह्यूमन क्या करते हैं, दस अच्छा ही चीज में अगर कोई एक बुरा कह देते हैं तो उसको लेकर हम बैठ जाते हैं, ताकि हमारी पॉइंट ये होना चाहिए कि वो दस अच्छाई पे ही हमारा फीडबैक लेना चाहिए, दस अच्छाई पे हमारी मोटिव होना चाहिए, दस अच्छाई के ऊपर ही हमें चलना चाहिए, ना कि वो एक बैड कमेंट के ऊपर। ठीक है, ये तो नॉर्मल बात है ना, पूरी दुनिया में हर कोई इंसान को आप खुश नहीं कर सकते। तो जो आपकी वजह से दुख, जिसको दुख मिल रहा है, आपने उसको घर पे जाके तो दुख लेने के लिए नहीं बोला है, आप उनके पास ऑप्शन है भाई तुम्हारे कंटेंट ना ही देखे, लेकिन देख रहे हैं फिर भी जाके कुछ बुरा बोल रहे हैं, इसके मतलब ये होता है कि देखो आ, उसमें ही कोई प्रॉब्लम है। तो जो कंटेंट बनाते हैं उनके लिए कुछ लाइन आउट है, और जो कंटेंट कंज्यूम करते हैं तो उनके लिए मैं जरूर बताऊंगी कि आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज आप देखो। एक तो सोशल मीडिया का जो टाइम है उसको यूज करने के टाइम को लिमिटेड कर दिया करो, और अपने दिन का स्केड्यूल बना लो, और जिसमें आपको अपने काम, हॉबीज, एक्सरसाइज या रिलैक्सेशन के लिए टाइम मिले। अपने फोन को साइलेंट मोड पर रखे, अपने से दूर रखे या नोटिफिकेशन को भी बंद कर दे। जब आप किसी भी इंपॉर्टेंट काम में लगे हो या आपने अपने फैमिली के फ्रेंड्स के साथ क्वालिटी टाइम बिता रहे हो, तब जाके आप फोन को हाथ मत लगाओ, इंपॉर्टेंस इतना ना, ना दो। और सोशल सोशल मीडिया पर जो भी कंटेंट देखे उसको क्रिटिकली सोचे, ऐसा ना करे कि बस आ, कोई मीडिया में कुछ चीज देखे, जैसा हम बताते हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, भाई कोई भी चीज का आ, हमने वीडियो देखा, उस दिन एक वीडियो में मैं देख रही थी कि कहीं पे एक एक कछुआ निकला हुआ है जिसके पास दो सर है।
सांप वाले एक आते हैं जिसमें वो मंदिर चल रहा है और उसके पांच आठ या छह और लोग चिल्ला रहे हैं। या एक वीडियो ऐसा है कि यहाँ पे लोग खड़े हैं, सडनली समुद्र से एक बहुत बड़ा सा एक कोई जीव आया और लोगों पे मतलब वो गिर पड़े। जब उसी वीडियो का अगर सोर्सेस आप क्लियर करने जाओगे गूगल पर, पर तो देखोगे वो जो वीडियो पे जो लोग बीच पे खड़े हैं वो तो है, लेकिन वो चीज नहीं है। जो सांप उधर चल रहा है उसका सर एक है, लेकिन वो आर्ट को बनाया गया है। ऐसे चीजों को देखने से जो भी चीज आपको बहुत ज्यादा हॉरिफाई कर रहा है या जो चीज आप में बहुत ज्यादा पैनिक क्रिएट कर रहा है, ऐसे अगर चीज कुछ आप देखते हो या कोई भी चीज को देखकर आपको लग रहा है कि आपके रिलीजियस सेंटिमेंट हार्ट हो रहा है या आपको देखकर लगता है कि कोई चीज आपको गलत इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है, तभी के तभी उसी को एक बार वेरीफाई कर लो, अपने आप से वेरीफाई कर लो। पहले ये कंफर्म कर लो कि वो एडिटेड नहीं है, वो फिल्टर्ड नहीं है, वो ये भी हो सकता है वो उसको बनाया गया है, उसको स्क्रिप्टेड करके स्टेज किया गया है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपसे बेहतर है या उन मतलब वो सारे चीज सही दे रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। तो बेसिकली दूसरे की जिंदगी को देखकर अपने जिंदगी को भी डिप्रेसिव स्टेट में ले आना, that is also one of the stupidity and one of the negative effect of the social media. तो आप अपने आप को एक्सेप्ट करें और अपने स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को पहचानें, ना कि दूसरे लोगों की खुशहाल जिंदगी को देखकर। कोई सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, आपको देखकर लग सकता है भाई इसके जिंदगी तो बड़ा सॉर्टेड है, इसकी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर कोई कपल्स है, उनका वीडियो आ रहा है, भाई देखकर लगेगा भाई ये दोनों तो परफेक्ट कपल है, इन दोनों के अंदर तो कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकता। ऐसी चीजों से बचने के लिए आपको अपने आप को समझाना पड़ेगा कि भाई वो लोग नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हैं, ठीक है। राधा कृष्ण की जिंदगी में भी बहुत प्रॉब्लम थे, श्री रामचंद्र सीता मैया के बीच में भी बहुत सारे दुविधाएं थी, ठीक है। मतलब भगवान जो भगवान है उनको भी मानव जीवन में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा, तो जाके आप क्या होते हो? आप तो एक मनुष्य मात्र हो, और जो इन्फ्लुएंसर है वो भी भगवान नहीं है, उनके जिंदगी में भी प्रॉब्लम्स है, उनके भी पर्सनल जगह है, उनके भी पर्सनल अप्स एंड डाउन्स है, वो लोग तो नहीं दिखाएंगे ना वो चीज, तो वो देख के अपने आप को जज करना बंद करें। और सबसे बड़ी बात है कि सोशल मीडिया पर किसी भी तरह की नेगेटिव, एब्यूसिव या हेटफुल हेटफुल जो कंटेंट है उसको देखे ही ना, और देखो भी तो उसको स्क्रॉल करके वो चले जाओ या उसको शेयर ना करो, ना कमेंट करें, क्योंकि इससे आपका मूड खराब हो जाता है, आपको अपने हिसाब से स्ट्रेस आता है। आप एक चीज देखना, आप सुबह उठ के कोई पॉजिटिव चीज करने लगोगे आपको खुशी आती है। सुबह उठ के अगर किसी से झगड़ा हो जाता है ना, आपका दिन भर मूड खराब होता है।
भले ही उस झगड़े में आपका जीत क्यों ना हुए हो। तो ये चीज सारे नेगेटिव जो एनर्जीज होते हैं, नेगेटिव एफेक्शन एफेक्शन होता है, वो हमें क्या करता है, हमारे स्ट्रेस का कारण होता है, हमारे एंजाइटी डिप्रेशन का कारण होता है। तो अगर आपको कुछ ऐसा मिलता है तो उसको रिपोर्ट कर दे, ब्लॉक कर दे या इग्नोर करे, ठीक है। ये चीज, तीन चीज आप कर सकते हो। तो अपने आप को पॉजिटिव, इंस्पायरिंग या अपलिफ्टिंग कंटेंट से सराउंड करें और आपको मोटिवेट करें जो आपको कुछ नहीं आ, मतलब कुछ नेगेटिव ना करा के कुछ नया सिखाए। सोशल मीडिया से ब्रेक लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि for maintaining a very healthy lifestyle. और इसमें जितना ज्यादा आप अपने आप को इन्वॉल्व करोगे, इसीलिए अगर हम हमारे पापा, हमारे चाचा, हमारे चाची, उस जो जनरेशन है, हमारे थोड़ा सा जो बड़ा जनरेशन है, उनको देखेंगे, उनकी जिंदगी में कहीं ना कहीं पे एक एक ठहराव देखने को मिलता है, स्पेशली हमारी दादा दादी उनको। क्यों? क्योंकि उनके टाइम से, जिस टाइम पे वो लोग ग्रो हुए हैं, उनके दिमाग में इतने सारे नेगेटिव चीजें कंज्यूम नहीं हुआ। बेस्ट वे होता है बुक रीडिंग करो। अब बुक पढ़ने के मन किसको होता है, नहीं होता है, इसमें बहुत अच्छा चीज दिखता है। तो जो चीज दिख रहे हो वहां से कुछ इंफॉर्मेटिव सीखने की जरूरत, जो जितना भी आपका डोपामिन रिलीज हो, आपका डोपामिन जितना भी आपको खुशियां दे कि एक मारपीट देखने के लिए या कुछ ऐसे नेगेटिव एब्यूसिव कंटेंट देखने के लिए, उसको जबरदस्ती अपने आप को होल्ड करो और बेटर चीज के लिए जाओ, ठीक है। कुछ ऐसे एक्टिविटी एक्टिविटीज करें जो आपको रिलैक्सेशन दे, और जैसे कि आपको मैंने बताया, बुक पढ़ना, कोई गेम खेलना, कोई म्यूजिक सुनना। आज से अगर हमारे जस्ट नेक्स्ट जेन मतलब जो प्रीवियस वन अगर जनरेशन मिलेनियल्स को हम देखें और उससे पहले भी अगर देखेंगे, आप लोग जो वीडियो देख रहे हो डेफिनेटली आप जनरेशन एक्स से आते हो, सॉरी जेन जी कहते हैं आप लोगों को, तो जो मिलेनियल्स मतलब हमारे जो जनरेशन है, इनको भी आप देखोगे तो आप देख सकते हो कि ये लोग बहुत ज्यादा ही कंटेंट होते हैं, ये इसको खेल कूद पसंद है, ये पसंद करते हैं बाहर जाके लोगों से बात करना। This things helps you to grow your capabilities. और इसके साथ uh, आपको जरूर बताऊंगी, हेल्दी लाइफस्टाइल के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्या खा रहे हो, कैसे अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन कर रहे हो, और उसके साथ आप रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हो कि नहीं। हंड्रेड परसेंट ये है, जो लोग, जो बंदे जिम जाते हैं, योगा सेशन पे जाते हैं या और कोई एक्टिविटीज के साथ अपने आप को इन्वॉल्व रखते हैं, वो लोग बहुत अच्छे रहते हैं। आपको एक बात बता दूं, जिस मूवी स्टार्स को देखकर हम बहुत ज्यादा उद्बुद्ध होते हैं, हम बहुत ज्यादा उसको देखकर इंस्पायर्ड होते हैं, वही मूवी स्टार कभी सोशल मीडिया अपने आप से बहुत कम लोग होते हैं हैंडल करते हैं। बाकी वो सोशल मीडिया हैंडल करने के लिए एक ग्रुप रखा है, वो हेडेक वो लेते ही नहीं है, इसी वजह से वो लोग उस पोजीशन पे है, है ना। तो वही चीज हमें भी समझना चाहिए, हमें आ, सिर्फ और सिर्फ कंटेंट कंज्यूम करने के हिसाब से हमें अपने आप को ऐसे स्टेट में नहीं ले जाना है जैसे कपूर वाला केस हुआ है जहाँ पे उन, उन्होंने अपनी जान तक दे दी, है ना। तो उम्मीद रखूंगी कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके लाइफ में थोड़ा सा चेंजेस अगर ये वीडियो ला सके वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात होगी।
इसके साथ मैं लास्ट में ये भी बता दूंगी कि इस MALUKA IAS के जो ऐप है उसको डाउनलोड कर ले और हमारे सोशल मीडिया हैंडल के साथ आप जुड़ जाए, क्योंकि हमारी सोशल मीडिया हैंडल आपको डिप्रेस नहीं करेगा, आपको बूस्ट अप करेगा आपका प्रिपरेशन अच्छा करने में। अगर आप upsc के लिए प्रिपेयर नहीं भी कर रहे हो, आप कोई भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो यहाँ पे जो कंटेंट दिया जाता है वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। आज का जो वीडियो है, अगर इसके इंपॉर्टेंस जानना चाहोगे तो मैं आपको जरूर बताऊंगी। जो upsc एसे का सेक्शन है उसमें आप यहाँ पे बताए गए बहुत सारे इन्वॉल्वमेंट को ऐड ऑन कर सकते हो, बहुत सारे डेवलपमेंट को उसमें ऐड ऑन पॉइंट के तरह तौर पे ऐड कर सकते हो। ये डेफिनेटली आपको अच्छा मार्क्स देगा। तो आज के वीडियो यहाँ तक ही। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, कमेंट जरूर करें, वट एवर इज योर थॉट, आपके कमेंट्स आंखों पर। आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा, मम्मी पापा का ध्यान रखिएगा, आस पास पड़ोस की ध्यान रखिएगा। बी ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन। जय हिंद।